नितीश ने देश और हरियाना का नाम रोशन किया है यूरोप महादीप की रूस में सबसे उची चोटी माउंट एलब्रेस पर तीन दिन में चड़ते होए चोटी पर तिरंगा फेहराया जिसकी बाद अब खरकूदा पहुँचने पर नितीश का जोरदार स्वागत किया गया ग्रामणों ने तिरंगा लेकर नितीश का स्वागत गया और जोरा नितीश ने कहा कि आने वाले समय में वो दुनिया की पांच और अन्य उची चोटीों को फते करेंगे अब नितीश जो है वो सोनिपत पहुचा है और यहां पर इसका जो है जोरदार स्वागत जो है वो ग्रामणों तवारा किया गया है हम एक बार बात कर लेते हैं यहां पर नितीश जी जिस तरह से आपने सबसे पहले कौन सी चोटी तड़े और कौन सा संगा माउंट एवरेश्ट उसको पास दिन में फटह किया उसके बाद फिर एक महीने बाद 21 जून को अंतराश्टिय योग दिवस के उपलक्ष में मैंने जो यूरोप माधिव की सबसे उची चोटिया माउंट एलबुरूस उसको तरंगा पर एक तो जो सभी माधिव को की जो सबसे उची पाथ चोटिया आए आठ आठी जंगा पाथ चोटियों को मैं एक महीने के अंदर पता गए इस तरह से लड़के ने इतना अच्छा कर दिखाया क्या कहना चाहते हो गाओं की तरफ से बहुत जबर्दस सवागत हुआ है देखो मेरे गाओं की तरफ से भी पोरे समाज की तरफ से ये पूरे देश का चीत्तर गार्यानेगा सबसका नाम रोशन किया І लड़के ने इस लड़के ने वह काम करके दिखाया एसम्भो को सम्भो बना कर दिखाया लग सब्स्र सरुवाट में जब लग रहा था इसकाम क कि साल तक है जी किना हमारे चेहतर का हमारे गाउं का हमारे परदेश का बहुत नाम रोशन गया में इस पर गरोव जी राजेश खत्रीच जी मीडिया सोनी पाथ